हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको hallmarking सेंटर कैसे खोलना है इसके बारे में बताएंगे। दोस्तों, आप में से काफी लोग ये जानते होंगे कि गवर्नमेंट ने अब गोल्ड की hallmarking को मैंडेटरी कर दिया है, यानी कि अब कोई भी गोल्ड की jewellery बिना hallmarking के सेल नहीं की जा सकती। ये नियम 16 जून से लागू हो चुका है और इसमें सभी गोल्ड एवं सिल्वर jewellery को एक एच यू I D यानी कि हॉलमार्क यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर देना अनिवार्य हो गया है। दोस्तों, ये स्टेप BIS एक्ट 2016 के तहत लिया गया है और सरकार ने ये भी कहा है कि ना केवल नई बल्कि जो पुरानी ज्वेलरीज ज्वेलर के पास स्टॉक में है उनको भी hallmarking करके ही सेल किया जा सकता है। इन्हीं कारणों की वजह से अभी hallmarking सेंटर खोलना काफी फायदेमंद हो गया है, क्योंकि आपको गवर्नमेंट के नए रेगुलेशंस के आने के बाद रेगुलर बेसिस पे काफी काम मिलता रहेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि hallmarking सेंटर क्या है और इसमें किस प्रकार से काम होता है। इसके अलावा हम देखेंगे कि hallmarking सेंटर का प्रोसेस क्या है और इसमें किस टाइप की मशीनरी लगेगी। फिर हम देखेंगे कि आपको इसमें कितना इन्वेस्टमेंट कॉस्ट लगेगा, यहाँ आपको किस प्रकार के लाइसेंसेस लेने की जरूरत है और अंत में हम ये भी देखेंगे कि आप इससे कितना इनकम जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, hallmarking का licence BIS द्वारा मर्चेंट्स को इशू किया जाता है। भारत में दो Precious metals हैं जो कि गोल्ड और सिल्वर, जिनका hallmarking किया जाता है। इन hallmarking सेंटर पे सभी गोल्ड और सिल्वर ज्वेलर्स अपनी jewellery एवं अन्य Precious metal प्रोडक्ट्स को hallmarking करवा सकते हैं। दोस्तों, hallmarking सेंटर को किसी भी jewellery को हॉलमार्क करते समय उसकी प्योरिटी टेस्ट करके उसकी प्योरिटी का मार्क, अपने hallmarking सेंटर का नंबर और jewellery का आइडेंटिफिकेशन नंबर इत्यादि jewellery पर पंच करना होता है। hallmarking सेंटर का licence ISO 15820 के तहत दिया जाता है और ये एक बार में 3 साल के लिए वैलिड होता है, जिसके बाद इसे आप फिर से रिन्यू करा सकते हैं। यहाँ पे hallmarking सेंटर्स को रजिस्टर्ड ज्वेलर्स की ही jewellery टेस्ट करवा के उन पे स्टैंप लगवाना होता है और इस प्रोसेस के लिए ज्वेलर आपको एक फीस भी पे करता है, जिसके बारे में हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे। दोस्तों, अगर इस hallmarking सेंटर के इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट की बात करें तो सबसे पहले आपके पास अपना hallmarking सेंटर खोलने के लिए करीब 500 से 600 स्क्वायर फीट की जगह होनी चाहिए। इसके अलावा इस शॉप में आपको करीब 150 स्क्वायर फीट की जगह अपने एसेइंग लैब के लिए भी रखनी होगी। दोस्तों, BIS ने hallmarking सेंटर के लिए कोई स्पेस की मिनिमम रिक्वायरमेंट डिफाइन नहीं की है, लेकिन आप अगर सेंटर को एफिशिएंटली रन करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम इतने एरिया की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। दोस्तों, BIS की कुछ मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स भी है, जैसे कि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का कंटिन्यूअस सप्लाई होना चाहिए, यानी कि यदि आपके पास कभी पावर कट वगैरह का इशू होता है तो आपके पास एक अलग से पावर बैकअप होना चाहिए, जैसे कि आप अपने सेंटर पे एक 15 केवीए का जनरेटर इंस्टॉल करवा सकते हैं। गाइडलाइंस के हिसाब से इस सेंटर में प्रॉपर सेफ्टी का सेटअप होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे सीसीटीवी कैमरा सेफ लॉकर्स और आपके सेंटर एयर कंडीशन होना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा इस सेंटर के सभी अलग टाइप के सेक्शंस को प्रॉपरली डिवाइड किया होना चाहिए, जैसे कि रिसेप्शन एरिया अलग, क्वालिटी मैनेजमेंट ऑफिस अलग, लेजर सेक्शन, सैम्पलिंग सेक्शन या एसेइंग लैब सेक्शन और इस प्रकार के सभी सेक्शन अलग डिफाइंड एवं मार्क्ड होने चाहिए। दोस्तों, अब इस बिजनेस में इक्विपमेंट्स और मशीनरी की बात करें तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कई प्रकार के इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, जैसे कि XRF machine, laser marking machine, assay balance, sampling tools और इस प्रकार के अन्य मशीनरी। दोस्तों, यदि आप इन मशीनरी का लिस्ट देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अभी पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेके अपने पास रख सकते हैं। अब अगर hallmarking सेंटर के काम यानी कि इसके प्रोसेस की बात करें तो आपके सेंटर पर जो भी jewellery आएगी उसमें सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि ये jewellery किसी रजिस्टर्ड ज्वेलर के पास से ही आई हो। ये करने के लिए आपके पास BIS वेबसाइट पे सभी रजिस्टर्ड ज्वेलर्स की लिस्ट मिल जाएगी, जहां से जाके आप इस डिटेल को वेरीफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में आपको इस jewellery का वेट चेक करना है, यानी कि डॉक्यूमेंट पे जो वेट लिखा है क्या इस jewellery का वही वेट है या दोनों में कुछ डिफरेंस आ रहा है। इसके अलावा आपको ये चेक करना है कि jewellery पर आर्टिसन के मार्क के अलावा कोई और प्रकार का मार्क मौजूद नहीं होना चाहिए। दोस्तों, नेक्स्ट पार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है XRF टेस्टिंग का। इस स्टेप में jewellery के अंदर ये चेक करना होता है कि इसमें कोई भी बैंड मटेरियल्स जैसे कि कैडमियम या इरिडियम या फिर कोई इम्प्योरिटीज तो मौजूद नहीं है। अगले स्टेज में jewellery की सैंपलिंग की जाती है, यानी कि jewellery के पैकेट में से एक सैंपल निकाल के उसको टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप है एसेइंग का, जिसमें गोल्ड की फिनिश और इम्प्योरिटीज कैलकुलेट की जाती है और लास्ट स्टेप में लेजर मशीन के थ्रू एसेइंग स्टेप के कैलकुलेशन के हिसाब से jewellery पे hallmarking की जाती है और फाइनली hallmarking के बाद हॉलमार्क jewellery को रिटर्न कर दिया जाता है। दोस्तों, एक पैकेट jewellery का इस पूरा साइकिल कंप्लीट होने में करीब 8 से 9 घंटे का वक्त लग जाता है। अब अगर हम यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो आपको अपनी कंपनी का प्रूफ ऑफ एस्टैब्लिशमेंट सबमिट करना होगा। इसके अलावा आप जिस जगह पे सेंटर लगवा रहे हैं वो यदि आपने परचेस की है या लीज की हुई है तो आपको उस जगह का प्रूफ ऑफ एड्रेस भी सबमिट करना होगा। फिर आपको अपने साइनिंग अथॉरिटी का प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और अपने प्रीमाइसेस का एक मैप भी देना होगा, जिसमें आपको नियरेस्ट लैंडमार्क को बड़ी स्पष्ट तरीके से मार्क करना है। दोस्तों, इसके बाद BIS आपको सेंटर चलाने के लिए एक जेनरिक क्वालिटी मैनुअल प्रोवाइड करता है, जिसके बेसिस पे आपको एक अपने सेंटर का क्वालिटी मैनुअल बनाकर licence लेने के लिए भी इसे सबमिट करना होगा। ये जेनरिक क्वालिटी मैनुअल आपको BIS की वेबसाइट पर मिल जाएगा और आपकी सहूलियत के लिए इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो वहां से जाके भी इसे देख सकते हैं। और अंत में आपको एक एफिडेविट कम अंडरटेकिंग BIS के रेगुलेशंस के हिसाब से बनाकर सबमिट करना है। दोस्तों, अब अगर इन्वेस्टमेंट्स की बात है तो सबसे पहले licence फीस की बात करें तो आपको licence अप्लाई करने के लिए दस हजार रुपए देने होंगे। इसके बाद आपके सेंटर के असेसमेंट के लिए कुछ लोग आएंगे जिसके लिए आपको five thousand rupees per man day का फीस देना होगा। यानी कि मान लीजिए कि यदि दो लोग आपके सेंटर को असेस करने में दो दिन लगाते हैं तो आपको कुल मिला के बीस हजार रुपए असेसमेंट फीस के तौर पे देना होगा। और अंत में आपको रिकग्निशन फीस यानी कि अपने सेंटर को रन करने के लिए licence फीस देनी होगी, जो कि तीन साल के लिए फिलहाल साठ हजार रुपए है। तो यहाँ पे आपके licence पे कुल खर्चा करीब अस्सी हजार से एक लाख रुपए तक का हो जाएगा। अब इसमें नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट आपके पास लैंड का होगा। दोस्तों, ये इन्वेस्टमेंट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, यानी कि यदि आपके पास खुद का लैंड है या परचेस करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, या फिर आप इसे लीज पे ले सकते हैं। आमतौर पर लैंड का प्राइस आपके एरिया पे डिपेंड करता है, लेकिन यदि आप कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी मेन मार्केट में भी लेते हैं तो 500 से 600 स्क्वायर फीट की जमीन आपको करीब पच्चीस हजार रुपए रेंट पे मिल जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा आपको अपने सेंटर पे स्टाफ की सैलरी देने के लिए भी वर्किंग कैपिटल का अरेंजमेंट करना होगा। अब यहाँ स्टाफ की बात करें तो आपको हर चीज के लिए अलग से एक स्किल्ड स्टाफ रखना अनिवार्य है, जैसे कि रिसेप्शन एवं jewellery कलेक्शन के लिए एक स्टाफ, फिर एक्सआरएफ टेस्टिंग के लिए एक स्पेशलिस्ट, उसके बाद सैम्पलिंग के लिए एक स्टाफ, असेइंग के लिए दो स्टाफ और इसके अलावा क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर और सेंटर को रन करने के लिए भी एक मैनेजर रखना होगा। तो इस प्रकार से आपका स्टाफ पे करीब डेढ़ से दो लाख रुपए महीने का खर्चा होगा। फिर आपको गोल्ड की टेस्टिंग और hallmarking के लिए मैंने वीडियो में जो पहले इक्विपमेंट्स बताए वो इक्विपमेंट्स भी लेने पड़ेंगे। अगर आप स्टैंडर्ड क्वालिटी के इक्विपमेंट्स लेते हैं तो इन सभी मशीनरी का खर्चा आपको करीब 45 से 50 लाख रुपए के बीच का आएगा। दोस्तों, आप यहाँ पे आपके इनकम यानी hallmarking चार्जेस की बात करें तो आपको पर jewellery के लिए पैंतीस रुपए का चार्ज मिल जाएगा। यहाँ पे पर कंसाइनमेंट मिनिमम दो सौ रुपए ज्वेलर को पे करना ही होता है, यानी कि यदि वो 200 से कम का भी jewellery hallmarking के लिए लाता है तो उसको मिनिमम दो सौ रुपए आपको पे करना होगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी hallmarking business के बारे में। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि इस प्रकार की जानकारी आप फ्यूचर में भी चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाएं। यदि आपका हमारे लिए कोई सवाल हो या आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। धन्यवाद।